ब्रह्मांड के किसी भी हलवाई की दुकान पर दो चीज़ें होना ज़रूरी है, वरना वो दुकान हलवाई की दुकान नहीं कहलाती। पहला तो हलवाई खुद और दूसरा samosa. संसार की एकमात्र ऐसी रचना जिसके तीन कोने होने के बावजूद भी शान से तीन सीना तान कर खड़ा हो जाता है। हलवाई की दुकान पर जब समोसे भरकर रखे जाते हैं तो तले जाने से पहले पूरी samosa मंडली पंक्तिबद्ध रूप से यूं ट्रे में खड़े दिखती है, मानो सफ़ेद वर्दी पहने जवान सावधान की मुद्रा में खड़े होकर गार्ड ऑफ ऑनर दे रहे हों। अपने इसी शाही अंदाज के कारण सैकड़ों वर्षों से samosa स्नैक food का अघोषित सम्राट है। अपनी दो महारानियों यानी कि हरी चटनी और लाल चटनी के साथ फूडियों के दिलों में राज करता है। अमीर गरीब में फ़र्क नहीं करता। एयरपोर्ट लाउंज की फैंसी लुटेरी कॉफ़ी शॉप में two samosas for two hundred fifty rupees में भी मिलता है। और डाकखाने के सामने टीन के पतरे को लोहे की तार के साथ बिजली के पुराने खंभे के साथ बांधकर बनाई गई टपरी पर दस के दो भी मिलता है। ताज होटल की चांदी की प्लेट में भी परोसा जाता है और पुल के नीचे वाले ठेले पर अखबार में लिपटा हुआ भी मिलता है। मतलब यह है, कुल मिलाकर बड़े वाले सेठ जी और सेठ जी के घर का नौकर दोनों बराबर स्वाद लेते हैं। सड़क के किनारे किसी ठेले पर छोले और चटनी के साथ स्वाद लेते हुए किसी नई नई जॉब पर लगे कुरियर कंपनी के डिलीवरी बॉय बॉय के फ़ोन पर जब कॉल आती है और वो सामने से रिप्लाई करता है कि मैं लंच कर रहा हूँ, तो कसम से समोसे को इतना प्राउड फील होता होगा कि उसके अंदर के आलू अजीम शान शहनशाह वाले बैकग्राउंड म्यूज़िक पर नाचने लगते होंगे। बस यूँ समझिए कि जहाँ कुछ भी खाने को नहीं मिलता, वहाँ पर भी samosa हमेशा प्राण रक्षक का काम करता है। जिस प्रकार मनुष्य के जीवन में मौत और दुकान में ग्राहक के आने का कोई समय निश्चित नहीं होता, ठीक ऐसे ही samosa खाने का भी कोई निश्चित समय नहीं है। पूरे हिंदुस्तान में ही नहीं, विश्व के कई देशों में सुबह सुबह नाश्ते में खाया जाता है। देश भर की फैक्ट्रियों, कंपनियों की कैंटीन में तो दिन भर खाया जाता है। स्कूल कॉलेजों की कैंटीन में भी अनगिनत बनती बिगड़ती प्रेम कहानियों का गवाह बना है samosa. इन कैंटीनों की कढ़ाई में दिन भर निरंतर उत्पादन होता ही रहता है। लेबर को ओवर टाइम का पैसा भले ही बीस रुपये कम दे दो, पर बीच में एक ब्रेक लगाकर चाय के साथ दो समोसे खिला दो, फिर देखिए कैसे लेंटर के डलने का काम भाई से निमटता है। samosa कहीं मैश किए हुए आलू से भरा होता है तो कहीं कटे हुए चकोर आलुओं से। देश भर में कहीं भी किसी स्कूल में निरीक्षक आ जाएं, किसी कंपनी में ऑडिटर आ जाएं, दुकान पर कोई पुराना ग्राहक खरीदारी करने आ जाए, तो ट्रे में चाय कप के साथ samosa होना उतना ही स्वाभाविक है जितना कि सेट मैक्स पर बार बार सूर्यवंशम फिल्म का आना। फिर चाहे चाय के साथ चिप्स, बिस्किट, भुजिया कुछ भी हो, पर अतिथि के लिए अरे एक samosa तो लीजिए का आग्रह संबोधन का एक सम्मान सूचक वाक्य माना जाता है। भारत के राष्ट्रीय स्नैक की पदवी के लिए चाहे तो कोई सर्वे करा लीजिए, चाहे वोटिंग। मेरा दावा है कि इस पदवी पर समोसे का चुनाव होना हंड्रेड परसेंट पक्का है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि विश्व भर में समोसे के करोड़ों चाहने वाले कह रहे हैं। और आप सभी लोग भी कमेंट में बताएं, क्या मेरी बात बिल्कुल सही है? क्या समोसे को राष्ट्रीय स्नैक की पदवी मिलनी चाहिए, हाँ या नहीं? धन्यवाद।